माइक्रोवेव अवन लगभग जादू की तरह काम करते हैं। ये किसी भी कन्वेंशनल तरीके के मुकाबले बिना किसी बाहरी गर्माहट के और अच्छी यूनिफॉर्मिटी के साथ खाना पकाते हैं। पर ये ऐसा कैसे कर पाते हैं? और इनके फायदों के बावजूद कुछ लोगों को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस की वजह से स्वास्थ्य खतरों की चिंता होती है। क्या माइक्रोवेव से आपको कोई नुकसान हो सकता है? इस वीडियो में हम इन सवालों के जवाब ढूँढने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि माइक्रोवेव अवन का आविष्कार गलती से हुआ था। पर्सी स्पेंसर नाम के वैज्ञानिक मैग्नेट्रॉन नाम के डिवाइस पर कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। मैग्नेट्रॉन काफी पावरफुल माइक्रोवेव रेडिएशन उत्पन्न करते हैं। एक्सपेरिमेंट के दौरान उन्होंने ऑब्जर्व किया कि उनकी जेब में रखी हुई कैंडी बार पूरी तरह से पिघल चुकी थी। तब उनके दिमाग में ये आया कि खाना पकाने में भी माइक्रोवेव इस्तेमाल किया जा सकता है। एक्सपेरिमेंट से ये ऑब्जर्व किया गया कि एक हाई पावर ट्रैवलिंग माइक्रोवेव में खाने को गर्म करने की काबिलियत होती है। लेकिन हाँ, इससे ये सवाल सामने आता है कि माइक्रोवेव में ऐसा क्या था जिसने कैंडी बार को पिघला दिया। माइक्रोवेव एक पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है। किसी भी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तरह इनकी ऑसिलेट करती हुई इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड होती हैं। अगर आप एक स्पेसिफिक एरिया में वेव के एम्पलीट्यूड को ट्रैक करेंगे तो आप इस ऑसिलेशन को ऑब्जर्व कर सकते हैं। चॉकलेट मेल्ट होने वाले एक्सीडेंट केस में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड कंपोनेंट खाना पकाने के लिए जिम्मेदार होता है। चलिए अब देखते हैं कि ये ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड खाना कैसे पकाती है। ज्यादातर खाना जो हम खाते हैं उसमें पानी होता है। पानी एक पोलर मॉलिक्यूल है। पानी के मॉलिक्यूल में जो हाइड्रोजन एटम्स होते हैं उनके बीच 104 डिग्री का एंगल होता है और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों ही एटम्स में चार्जेस होते हैं। इसकी वजह से पानी का मॉलिक्यूल एक डाइपोल की तरह बर्ताव करता है। जब पानी के मॉलिक्यूल में इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई की जाती है तो डाइपोल पर उत्पन्न होने वाले टॉर्क की वजह से ये रोटेट होना शुरू हो जाता है। क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में इलेक्ट्रिक फील्ड लगातार ऑसिलेट होती हैं, पानी के मॉलिक्यूल्स भी ऑसिलेट होते रहते हैं। इस ऑसिलेटिंग रोटेशन की वजह से मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से टकराते हैं और खाने में फ्रिक्शन और हीट प्रोड्यूस होती है। अब देखते हैं कि इस हीट जनरेट करने वाले कॉन्सेप्ट को एक वर्केबल प्रोडक्ट में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की एनर्जी को ठीक तरह से यूज कर पाने के लिए इसे कई बार रीयूज किया जाना चाहिए। इसे अचीव करने का एक अच्छा तरीका है कि इसे रिफ्लेक्ट किया जाए और एक पर्टिकुलर एरिया में ही रखा जाए। इस रिफ्लेक्टर को बनाने का सबसे अच्छा तरीका है कि एक मेटल का इस्तेमाल किया जाए। मेटेलिक सरफेस की वजह से माइक्रोवेव इस सरफेस से रिफ्लेक्ट होती है। अगर आप सोर्स साइड पर भी एक रिफ्लेक्टर लगा दें तो ये रिफ्लेक्शन जारी रहेगा। इस तरह से हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की एनर्जी को एक सीमित वॉल्यूम के अंदर रख पाएँगे।
पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एनर्जी को ट्रैप करने की सबसे अच्छी टेक्निक है रेजोनेंस कैविटी। ये तरीका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की इंटेंसिटी को भी बढ़ा देता है। चलिए स्टैंडिंग वेव्स की एक आसान सी अप्रोच की मदद से रेजोनेंस कैविटी के कॉन्सेप्ट को समझते हैं। स्टैंडिंग वेव स्टेशनरी वेव होती है, जो टाइम में फ्लक्चुएट करती है, लेकिन स्पेस में प्रोपेगेट नहीं होती। इन दो वेव एनिमेशन को ऑब्जर्व करके आप समझ सकते हैं कि एक स्टैंडिंग वेव एक नॉर्मल ट्रैवलिंग वेव से अलग कैसे है। ये तब बनती है जब ऑपोजिट दिशाओं में मूव कर रही सेम एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी की दो वेव्स को एक दूसरे पर सुपर इंपोज किया जाता है। इन दो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को देखिए जो ऑपोजिट दिशाओं में ट्रेवल कर रही हैं। इस एनिमेशन को यहाँ पर पॉज करते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये दो वेव्स 180 फेज डिफरेंस पर हैं। जब आप इन दोनों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को जोड़ते हैं तो ये पूरी तरह से कैंसिल हो जाएँगी। अब इस जगह पॉज करते हैं। इसका नतीजा एक बड़ा साइनसॉइडल कर्व होता है। चलिए एक और जगह पॉज करते हैं, जहाँ आपको आउटपुट में और भी बड़ी साइनोसाइडल वेव मिल रही है। इन तीनों इंस्टेंसेस के रिजल्ट को कंपेयर करके ये क्लियर है कि ये रिजल्टेंट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बिना ट्रैवल किए अपनी पोजीशन पर सिर्फ ऑसिलेट होती हैं। अब देखते हैं कि दो ऑपोजिट ट्रैवल करने वाली वेव्स को प्रैक्टिकली कैसे प्रोड्यूस किया जाए। हमें इसका एक क्लियर सोल्यूशन मिल जाएगा अगर हमें ये समझ आ जाए कि एक मेटल सरफेस पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स किस तरह से रिफ्लेक्ट होती हैं। हमें पता है कि जब एक वेव एक रिफ्लेक्टर से मिलती है तो वो अपने सोर्स पर वापस चली जाती है। क्या आपको रिफ्लेक्टेड और इंसिडेंट वेट के बीच में कोई कनेक्शन दिख रहा है? रिफ्लेक्टेड वेव वो वेव है जो रिफ्लेक्टर के ना होने पर आगे बढ़ जाती हैं। सबसे पहले जैसे दिखाया गया है, आपको इस इमेजिनरी पार्ट को 180 डिग्री फोल्ड करना होगा। अब चलिए एक और रिफ्लेक्टर ऐड करते हैं और इस बार सोर्स वाली साइड पर। ये फिर से रिफ्लेक्ट होकर एक तीसरी वेव बनाएगी और ये प्रोसेस रिपीट होता रहेगा। हालाँकि अगर आप दूसरे वाले रिफ्लेक्टर को पहली और दूसरी वेव के इंटरसेक्शन पॉइंट पर रखें तो रिफ्लेक्शन के बाद प्रोड्यूस होने वाली तीसरी वेव सेम पहली वेव जैसी होगी। ये एक चालाक अरेंजमेंट है। अगर आप दूसरे रिफ्लेक्टर को इस तरह से अरेंज करते हैं तो हम देखेंगे कि कई सारी रिफ्लेक्टेड वेव्स की जगह केवल ऑपोजिट दिशाओं में ट्रेवल करने वाली दो ही वेव्स होती हैं। अगर आप इन दोनों का रिजल्टेंट निकालेंगे तो आपको एक स्टैंडिंग वेव मिलेगी। ये एक जाना माना फैक्ट है। स्टैंडिंग वेव तब प्रोड्यूस होती है जब सोर्स और रिफ्लेक्टर के बीच का डिस्टेंस एक इंटीजर होगा जो हाफ वेवलेंथ का मल्टीपल है। इसलिए बंद स्ट्रक्चर के डायमेंशन इन वेव्स की वेवलेंथ से निर्धारित किए जाते हैं। अब एक मजेदार फैक्ट, अपने किचन के माइक्रोवेव ओवन की कैविटी लेंथ को नापिए। ये इंटीजर होगा जो इस वेवलेंथ का मल्टीपल है।
इस विजुअल से ये साफ है कि इस स्टैंडिंग वेव के कुछ पॉइंट्स हाई एनर्जी इंटेंसिटी पर हैं और कुछ दूसरे पॉइंट्स जीरो इंटेंसिटी पर हैं। इस वजह से माइक्रोवेव पर ऐसे कई स्पॉट्स हो सकते हैं जिनमें से कुछ ठंडे और कुछ गर्म होंगे। चीज की मदद से आप अपने किचन माइक्रोवेव ओवन के इन ठंडे और गर्म स्पॉट्स को पहचान सकते हैं। एक मिनट के लिए श्रेडेड चीज को अपने माइक्रोवेव ओवन के अंदर रखिए। एक मिनट के बाद आपको चीज के सरफेस पर कुछ गर्म स्पॉट्स दिखेंगे। इन गर्म स्पॉट्स की वजह से माइक्रोवेव खाने को अनइवनली पकाता है। अगर शॉर्ट में कहें तो जिस कैविटी रेजोनेंस तकनीक को हमने माइक्रोवेव्स को बेहतर तरीके से ट्रैप करने के लिए यूज किया है, उसकी वजह से ठंडे और गर्म स्पॉट्स बन जाते हैं। इस समस्या से निजात पाने के लिए आजकल माइक्रोवेव में एक रोटेटिंग प्लेट होती है जो खाने को इवनली पकने में मदद करती है। जिस कंपोनेंट की वजह से माइक्रोवेव प्रोड्यूस होती है उसे मैग्नेट्रॉन कहा जाता है। एक मैग्नेट्रॉन सभी दिशाओं में माइक्रोवेव एमिट करता है। वेव के प्रोपेगेशन को एक ही डायमेंशन में कन्फाइंड करने के लिए मैग्नेट्रॉन को एक वेव गाइड के साथ अटैच कर दिया जाता है। वेव गाइड से वेव्स खाने को गर्म करने के लिए कुकिंग चैम्बर में आती है। एक सवाल ये भी है कि क्या माइक्रोवेव ही ऐसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं जो खाने को गर्म कर सकती है, या और भी दूसरी वेव्स हैं जिनसे हम ऐसे ही नतीजे पा सकते हैं? कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव खाने को गर्म कर सकती है, पर उनकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं। जिन वेव्स की वेवलेंथ लंबी होती है वो हमारे खाने से आसानी से पास हो जाती हैं, तो वो खाने में ज्यादा एनर्जी ट्रांसफर नहीं कर पाएंगी। साथ ही स्टैंडिंग वेव के लिए बड़े डिवाइसेस की जरूरत पड़ेगी। छोटी वेवलेंथ वाली वेव्स खाने के बाहरी सतह पर काफी जल्दी ऑब्जर्व हो जाती हैं, इसलिए वो खाने को इवनली पकाने के लिए ज्यादा अंदर तक पेनिट्रेट नहीं हो पाती। अगर हमें अंदर तक पकाना है तो हमें एक बहुत हाई पावर सोर्स चाहिए होगा जो मुमकिन नहीं है। माइक्रोवेव की रेंज में वो फ्रीक्वेंसी जो सभी प्रैक्टिकल पर्पसेस के लिए सूटेबल थी और जिसके लिए लाइसेंस की भी जरूरत नहीं थी, वो थी 2.45 गीगाहर्ट्ज। अगर हम एक अवन की माइक्रोवेव्स के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में आ जाएं तो ये हमारे लिए खतरनाक हो सकता है, पर परेशान मत होइए। माइक्रोवेव ओवन द्वारा प्रोड्यूस किए जाने वाला इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन हमेशा इसी के अंदर ही रहता है, ये कभी भी चैम्बर के बाहर नहीं आएगा। तो माइक्रोवेव ओवन के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से स्वास्थ्य संबंधित खतरों के बारे में फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। सबसे इंटरेस्टिंग सवाल, माइक्रोवेव ओवन में गर्म करना किसी भी कन्वेंशनल हीटिंग मेथड के मुकाबले बेहतर कैसे है? क्योंकि माइक्रोवेव्स खाने को पेनिट्रेट कर पाती है, खाना बाहर से और अंदर से दोनों तरह से पक जाता है। साथ ही ये कन्वेंशनल तरीकों के मुकाबले खाने को काफी जल्दी पका देता है। कन्वेक्शन मेथड खाने को बाहर से अंदर की तरफ पकाता है।
ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हीट एनर्जी को बाहर से अंदर ट्रेवल करना पड़ता है, पर यह तरीका कुछ ओकेजन्स में कारगर हो सकता है। जब आपको ऐसा खाना चाहिए हो जिसका सरफेस क्रिस्प हो और इंटीरियर सॉफ्ट हो या बेकिंग करनी हो, तो कन्वेक्टिव हीटिंग मेथड ही प्रेफर किया जाता है। इस वजह से मॉडर्न माइक्रोवेव ओवन में बेकिंग के लिए कन्वेक्शन का भी ऑप्शन होता है। हमें उम्मीद है कि आपको माइक्रोवेव ओवन्स के पीछे की फिजिक्स अब अच्छी तरह से समझ आ गई होगी। जाने से पहले Lesics टीम का हिस्सा बनना मत भूलिएगा। Thank you.